दोस्तों यार अगर आप किसी का कॉल आता है देन उसको रिसीव कर लेते हो या फिर रिसीव नहीं भी करते हो ना, वहाँ पे आपका स्क्रीन ऑफ हो जाता है, तो उसको आप कैसे सही कर सकते हो आज की इस वीडियो में यही बताएंगे। क्या होता है कि दोस्तों बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम शो कर रहा है कि मतलब वो फ़ोन को जब भी रिसीव कर रहा है ना वहाँ पे स्क्रीन ऑफ होता ही है, बट क्या हो रहा है कि स्क्रीन विदाउट कॉल रिसीव किए हुए भी स्क्रीन ऑफ हो रहा है, उसको आप कैसे सही कर सकते हैं आज की इस वीडियो में यही बताएंगे। पूरा स्क्रीन ब्लैक हो जाता है। देखो यार ये कोई मतलब ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है, एक तरह से मैं आपको बता दूँ, एक तरह सेंसर होता है फ़ोन के मतलब कैमरा के साइड में। अब जब भी कान पे सटाओगे ना, जब भी मतलब हेड से सटाओगे फ़ोन को, तो वो सेंसर के थ्रू वो स्क्रीन बंद हो जाता है। फिलहाल अब अगर आप अपने फ़ोन पे फिंगर भी रख दोगे ना सेंसर पे, तो वो आपका स्क्रीन बंद हो जाएगा। तो इसको कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। गाइज आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग ओपन कर लेना है, और गाइज सेटिंग ओपन करने के बाद मैं सेटिंग से ही बताता हूँ। सो गाइज सिंपल से अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग ओपन कर लीजिएगा। देन सेटिंग ओपन करने के बाद आपको ऐप का ऑप्शन ढूंढ लेना है, ऊपर नीचे कहीं भी देख सकता है ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप से नाम से, ठीक है। मेरे फ़ोन में ऐप मैनेजमेंट है, आपके फ़ोन में ऐप लिखा हुआ मिलेगा, तो ईजिली आप उस पर क्लिक कीजिए। देन ऐप लिस्ट पे क्लिक करना है ऊपर वाले पे। ऐप लिस्ट पे आप जैसे क्लिक कर लोगे दोस्तों, तो मतलब जो भी आपके फ़ोन में एप्लीकेशन होंगे, जितने भी एप्लीकेशन होंगे, सारे एप्लीकेशन यहाँ पे शो कर जाएंगे। अब आपको यहाँ पे फ़ोन नाम से एप्लीकेशन होगा या फिर डायलर नाम से, जो भी होगा ना, आप उस पर ढूंढ के क्लिक कर लीजिए। देखिए यहाँ पे फ़ोन नाम से मुझे मिल चुका है, इजीली मैं इस पर क्लिक करता हूँ। देन इस पर आने के बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, अगर आपका स्क्रीन बंद हो जाता है तो क्या करना है। देखिए आपको एक स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए। देन यहाँ से क्लियर डाटा कर दीजिए। तो क्या होता है कि मतलब बहुत सारे कॉल आने से आपका डायलर जो है ना, जो भी इशू होते हैं वो सारे सही हो जाएंगे इसको करने से, मैं जानता हूँ गाइस, इसको मैं बहुत बार किया हूँ, तो आप यहाँ पे कर लीजिएगा। देन उसके बाद आपको और गैस आपका सही हो जाएगा, नहीं भी सही होगा तो गैस क्या होता है कि आपका फ़ोन का रैम बहुत कम होगा ना, इसी कारण से फ़ोन लैग करने लगता है, या फिर ये सब ज़्यादा प्रॉब्लम रियलमी के फ़ोन में आते हैं। रियलमी सारे फ़ोन में नहीं आते, रियलमी के जिस फ़ोन में रैम कम होते हैं गैस उसी फ़ोन में आते हैं, टू जी बी या फिर थ्री जी बी रैम वाले पे। एंड अगर आपका फिर भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट में बताइए, मैं आपको रिप्लाई दूंगा हंड्रेड परसेंट, या फिर INSTAGRAM पे हमें मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much.